नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे। सभी पेरेंट्स को नमस्कार। तो हम लोग क्लास का यहां पर पीछे वाले क्लास का पहले हम आपको सॉल्यूशन दे दूं तो आराम से इसकी सॉल्यूशन आपको समझ गए होंगे कि अगर वो डाउन जा रहा है तो माइनस की ओर, और अप जा रहा है तो प्लस की ओर, तो यहां ऊपर जा रहा है तो प्लस, नीचे जा रहा है तो माइनस। मेरे हाथ का इशारा देखिए ना, अगर ये राइट साइड जा रहा है प्लस, लेफ्ट साइड जा रहा है माइनस, ऊपर जा रहा है प्लस, नीचे आ रहा है माइनस। यानी अगर आपके दूसरा ये भी केस होता है जो आप लोग को जानना जरूरी है, वह यह है कि आपके जैसे कहना अनुसार जा रहा है तो प्लस, और आप वो आपके विरोध में जा रहा है तो माइनस। यानी ये चीज को हमने सिखा दिया था पिछले क्लास का। आइए हम लोग देखते हैं advance school of math and science class 7 का कोडिंग हमने बताया था, class 7 mathematics chapter 1 part 02 episode 02। तो 02 में आपका 01 का सोल्यूशन। अब हम लोग आगे चलते हैं। तो यहां पर property of subtraction and addition of integers. तो देखो पहला ये क्लोजर प्रॉपर्टी क्लोज से बना है, boundary closure property under the addition, यानी हम कह सकते हो कि A belong to integers, B belong to integers और A plus B also belong to integers, तो closure under addition. For example आपने 5 ले लिया integers है, 6 ले लिया integers है, तो यहां पर 5 प्लस 6 ये 11 भी integers होगा। यही बात को हम समझाना चाह रहे हैं, आप लोग समझ गए? यानी क्लोजर अंडर एडिशन। अगला हमारे बात, अगर सब्ट्रैक्शन की हम बात करें ना, तो यानी यहां पर ऐसे लिखेंगे A belong to integers, B belong to integers और A minus B also belong to integers, तो यह हो जाएगा। आइए देखते हैं, यहां पर 5 और यहां सिक्स है तो फाइव में से सिक्स गया माइनस वन, सिक्स में से फाइव गया प्लस वन। क्या ये integers नहीं है? है। यही अगर पिछले क्लास में तू अगर जाओगे ना सिक्स क्लास तो नेचुरल नंबर था, तो नेचुरल नंबर सब्ट्रैक्शन के लिए क्लोजर नहीं था, क्योंकि अगर ये टू नेचुरल नंबर है, थ्री नेचुरल नंबर है और यहां पर टू में से थ्री गया तो ये माइनस वन, यह नेचुरल नंबर नहीं है। यानी कहने का सेंस कि आपको कैसे करना है ये बात को अच्छे ढंग से क्लियर होना चाहिए। तो हम बात करेंगे इंटीजर सब्ट्रैक्शन के लिए है, integers सब्ट्रैक्शन के लिए है, यहां integers लिखना ज्यादा, चूंकि टॉपिक ही इंटीजर चल रहा है, लेकिन नेचुरल नंबर और होल नंबर नहीं है। अगला हम बात करते हैं Commutative property को। कम्यूटेटिव को एबेलियन भी कहते हैं, कम्यूटेटिव को एबेलियन भी कहते हैं। और ये होगा A asterisk B equal B asterisk A. और चूंकि अभी एडिशन चल रहा है तो ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए, है ना, है कि नहीं? और इस कम्यूटेटिव का तुम्हें यूज है कि कौन कम्यूटेटिव है कौन कम्यूटेटिव नहीं है। तो देखो कोई इंसान ऐसे गया और ऐसे गया, तो इसकी डायगोनल ए प्लस बी हो गया, पैरेललोग्राम का नाम सुना है। फिर ऐसे गया और ए से गया, बोलो तो ए बी हो गया, आई ए हो गया, ये कम्यूटेटिव है ना। यानी दो प्लस तीन बराबर तीन प्लस दो, चार प्लस पांच बराबर पांच प्लस चार, छह प्लस आठ, आठ प्लस छह, इसको बोलते हैं commutative under addition. Commutative under addition क्या सब्ट्रैक्शन में होगा? कभी सोचा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? A minus B not equal B minus A. लेकिन ये सब्ट्रैक्शन स्पेशल केस में हो सकता है अगर हम ये मॉड लगा दें तब ये हो सकता है। समझ में आया क्या कि नहीं आया? आ गया। दूसरा केस में ये हो सकता है कि दोनों integers हम सेम ले तो जीरो जीरो हो जाएगा। तो इस ढंग से आपको दिमाग को विकसित करना है। अगला एसोसिएटिव, एसोसिएशन की भावना। अगर ये ए है, बी है, सी है, तो ए प्लस यहां बी प्लस सी, यहां A plus B plus C, यह एसोसिएटिव, यानी अगर दो तीन चार लिया, दो को पहले और तीन चार को बाद में, या दो तीन को पहले और चार को बाद में, अगर ये आपस में इक्वल है, इसका मतलब एसोसिएटिव है। इसको ऐसे समझो, कोई इंसान पहले ए ऐसे गया और यहां पर ये बी गया, तो ये ए प्लस बी हो जाएगा। अगला डेटा ऐसे ए सी, यानी यहां से यहां तक पहुंच गया, A plus B plus C. दूसरा इंसान ने कहा नहीं सर जी, मैं ऐसे जाऊंगा और ऐसे जाऊंगा, तो पहुंचा तो यहीं पर पहुंचा ना, देखो पहुंचा कि नहीं पहुंचा, यानी ए और यहां बी प्लस सी। ये डायरेक्शन है कि डायरेक्शन है, बता रहा है ऐसे जाना है, यही आगे चल के वेक्टर बन जाएगा, वेक्टर बन जाएगा आगे चल के। तो यहां पर देखो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को भी आप लोगों ने जान चुका है। एडिटिव आइडेंटिटी, जैसे बहुत लोग बोलते हैं सर आप छुट्टी क्यों नहीं लेते हैं, मैं बोलूं छुट्टी लूं किससे, इतने स्टूडेंटों का जो हमें प्यार मिला है, ये जो हमारा कार्यक्रम, जो फैमिली मेरा एक था छब्बीस सौ हुआ, और आज जो हमारा फैमिली इकतीस जनवरी तक यह इक्यावन सौ पहुंच गया, और अभी करंट में आप देखेंगे तो हमारा फैमिली सिक्स थाउजेंड हो गया। अगर हम छह हजार, अगर मैं छुट्टी लेता हूं तो हमारा छह हजार का जो फैमिली है ये उथल पुथल हो जाएगा, इसलिए मैं छुट्टी तो नहीं लूंगा, क्योंकि हमारा जन्म ही हुआ है लोगों को भलाई करने के लिए, मैथमेटिक्स को सिखाने के लिए। मैथमेटिक्स से हमेशा लोग बोलते हैं कि डर है, ये डर को हटाने के लिए, मैथमेटिक्स के डर को हटाने के लिए मैथमेटिक्स से दोस्ती कर लीजिए, गणित से दोस्ती कर लीजिए, आपका डर हट जाएगा। अपनी कॉपी में लिखिए मैथमेटिक्स इज फन। हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि फाइव क्लास से एमएससी तक आपको मैथमेटिक्स को हम फन बना देंगे। जितने स्टूडेंट पास्ट में पढ़े हैं वो सब लोग जानते हैं कि सर तो ऐसा मैथमेटिक्स सिखाते हैं जैसे केक को काटने के लिए क्या चाकू आयरन का इस्तेमाल करते हैं, स्टील का इस्तेमाल करते हैं, किसका इस्तेमाल करते हैं? प्लास्टिक का। उस टाइप से आपको काट दूंगा, केक को काट दूंगा, काटना सिखा दूंगा। तो चलिए मुझे आ गया एक केक वाला प्रश्न। तो अब इस पर मैं प्रश्न पूछता हूं, अगर आपका फैमिली आठ है और केक आपके पास है, तो अभी क्वेश्चन को आप लोग सोच के रखेंगे। क्या क्वेश्चन सोच के रखना है, समझ गया? आठों सदस्य को बराबर बराबर केक मिले तो केक को कितना बार काटना पड़ेगा, ये प्रश्न अगले क्लास में हम बताएंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं, हम लोग बात कर रहे थे एडिटिव आइडेंटिटी का, यानी फाइव प्लस जीरो, जीरो नहीं sorry five, zero plus five five, two plus zero two, zero plus two two, इसी को बोलते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। ए एस्ट्रिक ई बराबर ई एस्ट्रिक ए बराबर A, this is the additive identity. अब आप एडिटिव आइडेंटिटी को समझ गए होंगे, समझ गए होंगे। बहुत सारे फैमिली हमारे जो अपने ब्लड रिलेशन वाले सोचते होंगे नहीं ये तो हम पूरे भारतवर्ष हमारा फैमिली है, पूरा वर्ल्ड हमारा फैमिली है, हम तो सबके लिए जन्म है, जन्मे, हमें तो सबको भलाई करना है। A S T E plus E S T K equal to A, इसको एडिटिव आइडेंटिटी बोलते हैं। एडिटिव आइडेंटिटी जीरो को बोलते हैं, एडिटिव आइडेंटिटी जीरो को बोलते हैं, क्योंकि जीरो एक ऐसा नंबर है जो किसी के साथ जुड़ेगा, कोई इफेक्ट नहीं करेगा। आइए कुछ बातें करते हैं। Write down the pair of the integers whose sum is minus seven. Minus seven लाना है तो तुम नंबर को सोच लो, माइनस सेवन वही ला दूंगा। एक विद्यार्थी बोला सर मुझे फाइव, हमने कोई दिक्कत नहीं, लगा दो माइनस ट्वेल्व प्लस के साथ। तुम अगर पांच स्टेप चला ना, हम क्या कर देंगे, प्लस तो प्लस करना है। मैंने कहा दिया चलो ट्वेल्व स्टेप लेफ्ट में चले जाओ। ऐसे ऐसे बहुत से पेयर बना सकते हैं। डिफरेंस माइनस टेन का आ रहा, अगर यहां पर फाइव आपने कर दिया, हमने माइनस फिफ्टीन कर दिया, देखो माइनस टेन आ गया। ऐसे ऐसे बहुत कर सकते हो, बहुत कर सकते हो।
सम जीरो, ये एहसास करवा रहा है आगे चल के बनेगा एडिटिव इनवर्स। किसी का भी काट निकालना पड़ेगा, काट निकालना पड़ेगा। आप लोग परिचय हो गया होगा, जीरो नहीं कंप्लीमेंट्री से परिचय हो गया होगा। जोड़ने पर अगर कंप्लीमेंट्री एंगल की बात करें तो 90 डिग्री, सप्लीमेंट्री एंगल की बात करें तो 180 डिग्री। तो अगर किसी के पास 30 है और सप्लीमेंट्री कह रहा तो 150 हो गया। अगर कंप्लीमेंट्री 30 है तो उसकी हो जाएगा 60 हो जाएगा। इस ढंग से तुम सोचो, जीरो लाना है। मैंने अगर कहा 5 तो धीरे से बोल दिया सर माइनस फाइव। मैंने कहा माइनस सिक्स प्लस सिक्स। मैंने कहा माइनस थ्री हो गया प्लस थ्री। मैंने कहा माइनस एट प्लस एट। मैंने कहा दिया minus seven plus seven. Write the pair of negative integers with the difference given at negative में लिखना है, निगेटिव डिफरेंस डिफरेंस हो जाएगा। तो अब इस पर सोच के देखना, अगली क्लास में डिस्कशन करेंगे। सोचो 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 सोचो, तुम लोग को भी सोचने का टाइम मैं देता हूं। अगला प्रश्न है, in quiz team A score minus forty ten zero and team B score ten zero minus forty and three successive round, which the team score more. अरे यार इसको पहले जोड़ दे तो तुम्हारा माइनस थर्टी है, इधर भी जोड़ेगा माइनस थर्टी है, तो समझ जाओ ना दोनों तो ये है। लेकिन इसकी पहले परफॉर्मेंस खराब था, अब थोड़ा ठीक, लेकिन फिर ये जीरो पर आ गया। यानी अगर लाइफ में कुछ करना है दोस्तों, लाइफ में भी कुछ करना है, हमेशा इंक्रीज करो, हमेशा पॉजिटिव रहो, पॉजिटिव सोचो। अगर आज तुम दो घंटा पढ़ता है तो कल दो घंटा से कम नहीं पढ़ो, दो घंटा से थोड़ा अधिक पढ़ो या बरकरार रखो। अरे कभी भी निगेटिव डिक्रीज फंक्शन नहीं होना चाहिए, डिक्रीज फंक्शन होना चाहिए। पता है क्या, मैं निगेटिव सोच में, अगर तुम्हें टीवी देखने की आदत है, मोबाइल देखने की आदत है, मोबाइल पर गेम खेलने की आदत है, तो धीरे धीरे उसको डिक्रीज करो, इधर से इंक्रीज करो। देखो तुम्हारा मैथमेटिक्स से प्यार हो जाएगा। नहीं प्यार होने का रीजन यह है तुम अपना एनर्जी दूसरे में लगाते हो। बहुत आदमी बोलता है कि मैं सर थक जाता हूं। कौन कहता है कि थक जाता है? मनुष्य थकता नहीं है, थकता है उसकी मन, थकता है उसकी मन। मैं एक एग्जाम्पल तुमको पेश कर रहा हूं। एक बार एक सज्जन बोला मैं थक गया।
हमने अगर हम मैंने बोला कि अगर आपके पीछे 20 डॉग को लगा दिया जाता है जो आपको खेदरेगा, तो क्या आप भागेंगे कि नहीं? बोले हाँ भागेंगे। हम लिखा अभी तो बोल रहे थे आप थक गए, कैसे माने कि आप थक गए? थकता है आपकी मान, मनुष्य कभी थकता नहीं। और आप मनुष्य घर में हैं आप लोग, इसलिए आप लोग भी कभी नहीं थकेंगे। करिए मेहनत, हम आपके साथ हैं, हमारी टीम आपके साथ है, मेहनत को कीजिए। आइए ये प्रश्न को यहां पर कह रहा है कि fill in the blanks, make up the following statement true. जब ट्रू हो जाए, देखो ये minus five minus eight commutative rule को कह रहा है, यानी यहां पर माइनस फाइव भरा जाएगा। हो गया कि नहीं? माइनस फिफ्टी थ्री, यहां पर अगर जीरो को ऐड करेंगे तब होगा। ये आपको एहसास करवा रहा है एडिटिव आइडेंटिटी का। यहां पर ये देखो एडिटिव इनवर्स का एहसास करवा रहा है। 17 है, जीरो लाना है, माइनस सेवनटीन, क्या एहसास करवा रहा है ये सोचना जरूरी है। यहां पर देखो यह कम्यूटेटिव रूल को, सॉरी एसोसिएटिव रूल को सेटिस्फाई करवा रहा है। ये देखो ये, ये, ये और यहां ये है, ये वाला अलग हो गए तो यहां पर ये माइनस सेवन होंगे, या तेरह में से बारह गए तो एक, और यहां पर ये आपका माइनस सिक्स, और यहां पर बारह सात उन्नीस, ये भी वाला माइनस सिक्स। ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को दिखा रहा है या कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को दिखा रहा है, ये एडिटिव आइडेंटिटी को दिखा रहा है और ये एडिटिव इनवर्स को दिखा रहा है। इस टाइप से आपके क्वेश्चन रहते हैं, आपको पता होना चाहिए कि किसको हमें एहसास करवा रहा है। तो हम लोग देख रहे थे आपके होमवर्क, तो मैं आपको मैं बता दूं ये CLASS 7 का क्लास 5 से 10 तक आपको advance school of math and science लेके आएगा 9 फरवरी से। ये 90 वीडियो होगी और मैंने पहले आपको, तो आइए हम लोग देखते हैं यहां पर और कुछ क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे, ये भी क्वेश्चन को आराम से आप समझ सकते हैं।
कोई तरह का दिक्कत नहीं। तो advance school of math and science का जो टीम है वह टीम ये तत्पर है कि गणित और विज्ञान को अच्छे से, तो आप लोग दैनिक भास्कर पेपर को पढ़ते रहिएगा, उसमें जो आप लोग का ये है गणित का डर, तो गणित के बारे में हमेशा मैं लिखते रहूंगा। उस पेपर के माध्यम से भी आपको हम जुड़ा हुआ रहूंगा। पहले भी था हिंदुस्तान के यूरेका में माथा पच्ची करके आता था, वह माथा पच्ची मैं ही देता था। और अभी दैनिक भास्कर से हो चुका है कि गणित से जो लोगों का डर है वो कैसे डर को खत्म हो, गणित को लोग कैसे सीखें, या गणित के बारे में हमेशा उसमें हम लिखेंगे और हमेशा आप उसको पढ़ते रहें। मिलते हैं और वीडियो को लगातार देखते रहें। मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा था, याद कीजिए कि केक को कम से कम कितना बार काटना पड़ेगा। यह लॉजिक को मैंने पूछा था, उसको आठ टुकड़ा करना है। तो अगले वीडियो में मैं इसका डिस्कशन करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।